हलो गाईश, आप्टिकल प्रीस चैनल में अब लोग वागत है, आज मैं बतना वालो हूँ, manually compound power को आप कैसे समझे और compound power को आप कैसे neutralize करें वो मैं इसी वीडियो में बतना वालो, तो वीडियो स्टाट करने से पड़़्े मैं बोलना चाहता हूँ कि जो लोग मेरे मेरे चै स्काइब कर देना और बेल आगन घंटी को भी प्रेस कर देना ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहले पहुंचे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सीहाँ है तो आप देख सकते मेरे पस्काइब यह कंपोंड फ़र है या नहीं यह कैसे आप संझए तो इसको जान लें के लिए आपको पहले लेनस में देखना है A.C तो दो लेंद्यक oh retro करने के एक फार्ड करने की तरीका है तो लेन्स ऐसे गुम हो गए तो पीछे के background एसे rotate होगा तो आप समझ जाओगे कि के इसमें इंड्य जाओगे कर में है उट अरह मैं तो पहले यह इसलेंट्रिक्रिकल पार अप देख लेना एक प्लास में यहrel equation मैं है तो सिलिंध्रिगल पाउर कैसे आप आईटिपाय कर सेकते हैं यह मैं बना चुका हुआ तो मेरे चनाए में जाकर आप देख सकते में बन देख सकते हैं तो इसमें सिलिंड्रिकल पाउर है और वाइस यह माइनस में सिलिंड्र पाउर तो पहले में सिलिंड्रिकल पाउर को नीट्रलाइस कर लेता हूं नीट्रलाइस करने के लिए मुझे चाहिए स्दीन्द्रिकल अनलेंस उसे ट्रशेट व्यवा्ड य दशरेदर हो सुनूर्ट की श्र psychologist क्वार्मनिंद्रेजिसी कि अनले यह तो हमसा एंगल में यह रोटेट होना बंध हो रहा है और कलियर भी देख रहा है कि अभी थोड़ा रोटेट हो रहा है तो मुझे और थोड़ा जाधा प्रव लेना है मैं 0.75 लिया तो प्लास वान सिरिंट्रिन्ट्रिकल ट्राय लेंज लेकर चेक करता हूं कि आइस प्लास वान स्लिंड्रिकल ट्राइलेंज लिया है मैंने तो आभी इसको लागा के मैं चेक करके देखता हूँ तो वाइस ये तो रोटेट होना बंध हो गया मतलब स्लिंड्रिकल पाँ नीट्रलाइज हो गया है अभी ऐसा करूंगा तो ये पिछा के बैक्राउंड मतलब दूर जा रहा है तो इसमें माइनास स्पेरिकल पाउर अभी दिखाई दे रहा है तो कितना दिखाई दे रहा है मुझे स्पेरिकल ट्राइलेंज लेके चेक करना होगा अलोब यह पावर माइनास में है तो प्लास स्पेरिकल ट्रायलेंज लगेगा स्पेरिकल वाला तो देख लेता हूँ चेक करके सिलिंड्रिकल पाउर नेटलाइस होने के बाद यह जो ट्राइलेंस का मार्क देख रहा है अपको गुल्डन कलर का है इधर एक इधर एक इसको सीधा-सीधा लेंस के ऊपर ऐसे मार्क कर देना है ठीके तकि यह नेटलाइस पॉइंड है आपको ढूनने में आसान रहेगा वैस मैंने स्पेर कल पावर ले लिया है ट्राइल लैस में तो अभी ये लेंस इसके नीचे प्लन पस नागाना है स्पेरिकल वाला पाउर ठीक है ये उपर राखना है सिलिंड्रिकल पाउर को निτά में ऊस त्षयली पाउर ईस बीठ्ण को एसे देखना है को पहले ने लगर इन Gir इन whats a शिलिंड्रिकल ित् Cow मह इस देखना कि उस nella सिलिंड्रिकल रखना है उसका नीचे पिर देख लेना है अब भी थोड़ा 0.25 ज्यादा लगेगा ठीक है थोड़ा दूर जा रहा है तो मैं प्लास 1.25 प्लास ट्रालेंज लेकर चेक करके देख आँ तो गाइस मैंने फ्लास 1.25 प्लास ट्रालेंज लिया यह तो अब ही उसको ऐसे रखना है चेंज करने के ज़रूद नहीं उसे एंगल में रखना है ठीक है अधी यह नीट्रलाइस हो गया है शुक्त तो अधी यह पीछ बीच्फ to n हो जुनीक हो रहा है तो में अब लोग से दिखा देता वे कि तो वाइस आप देख सक्त तपीछ पिजए के बेगगरांड आप ध्यान से देखिए हैं ये रोटेट भी नहीं हो रहा है और मैं लेंस पर ऐसे दूर लेके जाऊंगा तो पिछे के बेगरांड भी दूर नहीं लग र सब्सक्राइबANS ना रोग, टोटाली नीट्रलाइब Compound Compound Premier कि या हीलाँ कोड़े सबंचे में चार्द करा अब देख सकते हैं। बरहाबर क्लियर देख रहा है पीज़े को प्राउंड भी कुछ हिल नहीं रहा है मतलब यह टोटली न्यूट्रलेस हो गया है ठीक है मैं इसको हाटा दूंगा तो आपको पावर देख रहा है ठीक है गाइस इसका पावर निकला है पहले स्पेरिकल को लिगना है मतलब यह ट्राइल लेंस है प्लास 1.25 तो यह माइनास में पावर होगा अपोजिट रहेगा यह तो माइनास 1.25 पेरिकल और माइनास वन सिलिंड्रिकल तो आप एक्सिस तो कुछ भी एंगल में लगा सकते हो इसका पाव पावर तो होई है माइनास 1.25 पेरिकल तो उसके साथ माइनास 1.65 पावर टो आले और कॉंपाउंट पर को एसे न्यूटलाइज किया जाता है और और ऐड़िफाई ओर भी ऐसे किया जाता है तो पहले सिलिंड्रिकल पावर को आप अब निटलाइज करें फिर जाकि तो सिंञेसे अगल में अग्सिए को सब्सक्राइब कर दो सकते हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं